दोस्तो एक खिलाडी का किर्केट करियर एवरेज 15 से 20 साल होता है ज्यादातर खिलाडी 35 से 40 की उमर में सन्यास ले लेते हैं उसके बाद वे अपनी एक नई जिन्दगी की सुरुआत करते हैं कुछ खिलाडी तो बाद में भी किर्केट से ही जुड़े रहते हैं जैसे कि कुछ किर्केट के कोच बन जाते हैं और कुछ कुमेंटेटर का पद संभालते हैं लेकिन किर्केटर से राजनेता बनने का भी इत्यास काफी पुराना है इसका जीधा जागता सबूत है पाकिस्तान के वरतमान परदान मंतरी इमरान खान जो एक बहतरीन किरिकेटर थे लेकिन इमरान खान दुनिया के अकेले ऐसे किरिकेटर नहीं हैं जो किरिकेटर से परदान मंतरी बने हैं इसके अलावा और भी कुछ ऐसे किरिकेटर हैं जिनोंने पहले किरिकेट खेला और फिर आगे चल कर अपने देश के परदान मंतरी भी ब सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें सर एलेक डगलस होम सर एलेक डगलस होम एक बिरिटिस कंजरवेटिव राजनितिक के थे जो अक्तूबर 1963 से अक्तूबर 1964 तक युनाइटिड किंगडम के परदान मंत्री रहे अपने समय में परतिवा साली किर्केटर सर ए देवे उन्होंने 37 रन नोट आउट के सर्वसरेश्ट स्कोर के साथ 16.38 की ओसत से 147 रन बनाए अपनी मध्यम गति की गैनबाजी से उन्होंने 30.25 की ओसत से 12 विकेट भी लिये लॉर्ड डगलस को अपने मजबूत परति द्वेंदवी हेराल्ड हिलसन को मात देकर बिरिट सर फ्रांसिस बेल न्यूजी लैंड में जन्में पहले ऐसे नाग रिकते जिन्होंने 10 से 30 मई 1925 के अपने छोटे से कारियकाल के दोरान आधिकारिक तोर पर पर परदवान मंतरी के रूप में कारिये किया अपनी किसोरावस्था में एक परख्यात किरिकेटर रहे बेल ने दो परतम सरेणी मेचों में वैलिंग्टन का परतिनी दिक्ताव किया राष्टे इस तर पर खेल पाने में एसमर्थ रहने पर सर फ्रांसिस बेल ने सन्यास ले लिया और राजनीती में परवेस किया नैलसन में जन्में फ्रांसिस बेल ने कैम्बिरिज विस्विद्याले से सना तक की उपादी प्राप्त की वैलिंग्टन के मेर के रूप में अपने राजनीतिक कार्यकाल की सुरुआत करते हुए वे आगे परदान मंतरी बनने में सफल रहे इमरान खान किर्केटर से राजनेता बने इमरान खान पाकिस्तान के परदानमंत्री बनने के अपने सपने को पूरा करने के लिए 22 साल तक संगर्स करते रहे इमरान खान ने 1971 से 1992 के बीच पाकिस्तान के लिए टैस्ट वे वंडे क्रिकेट खेला वे 1992 में वीजी विसु का पभियान के दोरान अपनी राष्टे टीम के कप्तान रहे उन्हें पाकिस्तान के महानतम क्रिकेटरों में से एक माना जाता है कामिसे से मारा सर कामिसे से मारा को फिजी राष्ट का संगस्थापक पिता माना जाता है उन्होंने 1970 से 1992 तक देश के परदान मंत्री और फिर 1993 से 2000 तक इसके राष्ट पती के रूप में कारिय किया कामिसे से मारा फिजी के लिए दो पर्थम सरेणी मेच ओटागो और कैटमबरी के खिलाब 1953-56 के निवजी लेंड दोरे पर खेल चुके हैं एक पैसेवर क्रिकेटर के रूप में टीम के उप कप्तान मारा को कैंटर बरी के खिलाब मेच के दोरान दाहीने हाथ में एक दुर्भग्य पौन्चोट लगी जिसकी वज़े से उनका करियर ज्यादा लंबा नहीं हो सका नवाज सरीब विशुकप विजेता कप्तान इबरान खान देश में राजनितिक नैतरतों के सीर्स पर जाने वाले एक मातर पाकिस्तानी किरिकेटर नहीं हैं दिल्चस्क बात यह है कि उनके राजनितिक परतिद्वनद्वी नवाज सरीब भी एक अच्छे कलब किरिकेटर थे और उन्होंने एक पर्थम सरेणी मेच खेला था हालनकि सरीब इस मेच को भूलना ही ज्यादा पसंद करेंगे क्योंकि इसमें वे पहली ही गैन का सामना करते हुए सुनने पर आउट हो गए थे